Good evening friend, maa suman classes में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं sintu सिंह और आपको बताने जा रहा हूँ आज उत्तर प्रदेश का इतिहास। किसके बारे में? उत्तर प्रदेश का इतिहास, उत्तर प्रदेश का इतिहास। देखिए यूपी, जो यूपी एक भारत का स्टेट है। क्या है? भारत का एक स्टेट मतलब प्रदेश है, जिसका नाम उत्तर प्रदेश है। क्या नाम है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को पांच भागों में बांटा गया। कितने बांटा गया? पांच भागों में। कितने बांटा गया? पांच भागों में। नंबर एक, प्रागैतिहासिक एवं पूर्व वैदिक काल, जो 600 ईसा पूर्व तक चला। कितना चला? 600 ईसा पूर्व तक चला। कितना चला? 600 ईसा पूर्व तक चला। नंबर दो, नंबर दो हो गया बौद्ध काल, 600 से 1200 तक, 600 से 1200 तक। कितने तक? 600 से 1200 तक। इसके बाद मध्यकाल, मध्यकाल चला 1200 से अठारह सौ सत्तावन तक, 1200 से अठारह सौ सत्तावन तक। कितने तक चला? अठारह सौ सत्तावन तक। इसके फोर नंबर ब्रिटिश काल, क्या नाम था? ब्रिटिश काल, जो क्या चला? अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक, अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। अब है स्वातंत्रोत्तर काल, मतलब जब से हमारा भारत स्वतंत्र हुआ है, तो क्या बोलते हैं? स्वतंत्रता काल कब से चला है? उन्नीस सौ सत्तानवे से। कब से चला है? उन्नीस सौ सत, सॉरी, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस। इसके बाद नंबर एक देखिए आप, प्रागैतिहासिक काल के बारे में, प्रागैतिहासिक काल के बारे में, प्रागैतिहासिक काल के बारे में देखिए 600 ईसा पूर्व की बात है। प्राचीन काल में, प्राचीन काल में उत्तर प्रदेश आर्यवर्त का प्रमुख भाग था। प्राचीन काल में उत्तर प्रदेश आर्यावर्त का प्रमुख भाग था। उत्तर प्रदेश का इतिहास, उत्तर प्रदेश का इतिहास लगभग, उत्तर प्रदेश का इतिहास लगभग 600 वर्ष पूर्व पुराना है। 600 वर्ष चार हजार वर्ष पूर्व पुराना है। कितना है? चार वर्ष पुराना है, चार हजार वर्ष पुराना है। क्या उत्तर प्रदेश का जो इतिहास है चार हजार वर्ष पुराना है। अच्छा, रामायण और महाभारत काल के अनेक स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। क्या? रामायण, रामायण और महाभारत काल के बहुत से ऐसे स्थल हैं जो उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। कहाँ स्थित हैं? उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। कहाँ स्थित हैं? उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। इसके बाद नंबर सेकेंड आ जाइए।
बौद्ध काल किसके बारे में? बौद्ध काल। बौद्ध काल देखिए क्या, भगवान बुद्ध ने अपना उपदेश उत्तर प्रदेश के वाराणसी के निकट, मतलब वाराणसी कहाँ? बनारस में स्थित सारनाथ में दिया था। क्या दिया था? सारनाथ में दिया था। भगवान बुद्ध का परिनिर्वाण मृत्यु उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में हुआ। कहाँ हुआ? देखो उन्होंने उपदेश कहाँ दिया? उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। कहाँ दिया? वाराणसी में। और जो इनका, इनकी जहाँ मृत्यु हुई, क्या हुई? मृत्यु क्या हुई? मृत्यु कहाँ हुई? काशीपुर। कहाँ हुई? काशीपुर में हुई। कहाँ हुई? काशीपुर में इनकी क्या हुई? मृत्यु हुई। इसके बाद क्या था? सोलह महाजनपदों में से आठ जनपद, सोलह महाजनपदों में से आठ जनपद कितने? आठ। कुल कितने? सोलह। उसमें कितने से? आठ जनपद। नंबर कोर, पांचाल, काशी, कोसल, सुरसेन, चेदी आदि वर्तमान उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। सोलह जनपद हैं, पूरे सोलह जनपद हैं, जिसमें एट जनपद यूपी में प्रेजेंट हैं। क्या यूपी में प्रेजेंट हैं? यूपी में प्रेजेंट हैं। इसके बाद देखिए मध्यकाल, क्या देखिएगा? मध्यकाल 1200 से अठारह सौ सत्तावन तक, 1200 से अठारह सौ सत्तावन तक। उत्तर प्रदेश में बारहवीं शताब्दी के अंत में मुस्लिम शासन स्थापित हुआ। उत्तर प्रदेश के बारहवीं शताब्दी के बाद में मुस्लिम शासन स्थापित हुआ, मुस्लिम शासन स्थापित हुआ, मुस्लिम शासन स्थापित हुआ। इसमें क्या हुआ? इसमें क्या हुआ फ्रेंड? जब मुस्लिम स्थापित हो गया तो मोहम्मद गौरी गहड़वाल वंश के राजाओं को हराकर उत्तर प्रदेश में मुस्लिम शासन की नींव रखी। अकबर ने उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में स्थापना की, जहाँ शाहजहाँ ने अपना ताजमहल का, जहाँ शाहजहाँ ने आगरा में ताजमहल का निर्माण कराया। शाहजहाँ शाहजहाँ ने अपनी पत्नी की याद में आगरा में ताजमहल का निर्माण कराया। किसका कराया? ताजमहल का निर्माण कराया। इसके बाद आता है ब्रिटिश काल। ब्रिटिश काल अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक चला। ब्रिटिश की शुरुआत उत्तर प्रदेश के पन, बंगाल प्रेसिडेंट का हिस्सा था। किसका था? बंगाल का हिस्सा था। सन उन्नीस सौ, सन 1833 ईस्वी में इसे बंगाल प्रेसिडेंट से अलग कर दिया गया, जहां आरंभ में आगरा प्रेसिडेंट का गठन किया गया।
ब्रिटिश शासन के खिलाफ पहले आंदोलन की शुरुआत उत्तर प्रदेश के मेरठ ज़िले में हुई। कहाँ हुई थी? उत्तर प्रदेश के मेरठ ज़िले में हुई। किसके? ब्रिटिश के, ब्रिटिश ब्रिटिश के खिलाफत करी गई, ब्रिटिश की खिलाफत की गई। कहाँ? मेरठ ज़िले में। सन 1902 ईस्वी में पश्चिमोत्तर प्रांत का नाम बदलकर संयुक्त प्रांत किया गया, संयुक्त प्रांत किया गया। इसके बाद प्रारंभ में संयुक्त प्रांत की राजधानी इलाहाबाद में थी। कहाँ थी? इलाहाबाद, जिसे आजकल प्रयागराज नाम से जानते हैं, प्रयागराज नाम से जानते हैं, जिसे 1920 ईस्वी में लखनऊ में स्थानांतरित किया गया, लखनऊ में स्थानांतरित किया गया। अब आता है लास्ट स्वतंत्रताोत्तर। क्या था? स्वातंत्रोत्तर, मतलब जहाँ जब हमारा भारत स्वतंत्र हुआ था, जब हमारा भारत स्वतंत्र हुआ था। सन अठारह उन्नीस सौ सैंतालीस स्वतंत्रता के बाद संयुक्त प्रांत की गणराज्य की प्रशासनिक इकाई बन गया। दो साल के अंतर्गत टिहरी, गढ़वाल और रामपुर में संयुक्त प्रांत भी शामिल कर दिया गया, संयुक्त प्रांत भी शामिल कर दिया गया। 12 जनवरी 1950 को संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया। कब किया गया? 19 जनवरी उन्नीस सौ पचास, बारह जनवरी 1950 को संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया। 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश के 13 जिलों को अलग करके उत्तरांचल का गठन किया गया, जिसका 2007 में, जिसका 2007 में नाम बदलकर उत्तराखंड कर दिया गया। क्या कर दिया गया? उत्तराखंड कर दिया गया। ओके गाइज, ये थे उत्तर प्रदेश का इतिहास। किसका था? उत्तर प्रदेश की हिस्ट्री। इसके बाद मैं आगे लेके आऊँगा उत्तर प्रदेश के कौन कहाँ एरिया स्थित है। आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए। अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, जय हिंद, जय भारत।